श्री राधे राधे दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हो आप सब लोग? तो I hope कि अच्छे होंगे। और यहाँ पर सुबह के बज रहे हैं सात और हम उठ गए हैं, सात बजे उठे हैं क्योंकि ध्यानी जी कह रहे थे कि सुबह जल्दी मत उठाना। तो यहाँ पर पानी गर्म करने के लिए रखा हुआ है और पियेंगे पानी। तो चलिए आज के वीडियो की शुरुआत हो चुकी है। दिन कैसा रहेगा ये तो मुझे भी नहीं पता, लेकिन बहुत ज़्यादा बिजी रहने वाला है दिन और मेरे पास एक मिनट का भी टाइम नहीं है। और अभी थोड़ी देर में बच्चों को भी उठाऊंगी, उनके क्लास भी लेवाने हैं और नहाना भी है और कुछ इंटरेस्टिंग भी है आप लोगों के लिए जानने के लिए। तो क्या इंटरेस्टिंग है अभी तो मैं नहीं बता रही हूँ, लेकिन अभी आप लोगों को थोड़ी देर बाद पता चलेगा वीडियो में जैसे जैसे आगे बढ़ोगी। और ये देखिए मैं रोज़ दिखाती हूँ ये ही कट पाई। तो आज मैं कोशिश करती हूँ कि आज उनका टाइम लगता है या नहीं। तो चलिए पहले पानी गर्म हो चुका है, मैं गिलास में डाल देती हूँ पानी। तो पहले उनको दिखाते हैं, सिप सिप करके ना आजकल ये पानी पियो तो जुकाम भाग जाता है। इसमें हल्का सा अजवाइन भी होता तो और भी अच्छा होता। लो पी लो। हाँ नहीं अजवाइन तो नहीं डाला, डालो?
नहीं नहीं नहीं।
हाँ चलो अभी मैं पी लेती हूँ अपना पानी, फिर मिलती हूँ आप लोगों से। तो चाय वाय पी के और यहाँ पर मैंने ये मेथी भी भिन ली है, अभी बना रही हूँ मैं मेथी के पराठे। तो बहुत सारा कचरा निकला इससे, तो अभी मैं इसको धो लेती हूँ अच्छे से और फिर काटूंगी इसको। मैंने यहाँ पर आटा तैयार कर लिया है और मेथी भी धो के काट के तैयार कर ली है। तो बस इस तरीके से मैं मिलाती हूँ ढेर सारी मेथी और बहुत अच्छी लगती है। आजकल मेथी के पराठे थोड़े गर्म होते हैं और ये हेल्दी भी होते हैं। तो बस मैंने इसमें मिला ली है हल्दी थोड़ी सी और ये देखिए यहाँ पर <laughs> गूंद के रेडी भी हो गया है। मैंने शॉर्ट शॉर्ट में दिखाया है आपको। जो मैंने परसों कैमरा लिया था ना, तो उसका जो बैटरी होता है वो नहीं लिया था और अभी मैं बैटरी लेने के लिए आई हूँ मार्केट में और बैटरी बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर ये देखिए पूरा ये कैमरे का ही शोरूम है और यहाँ पे सोना सोनी के मिलते हैं, कैनन के मिलते हैं, निकॉन के कैमरे मिलते हैं। तो ये छोटी सी बैटरी है ना जो ये लेनी थी मुझे। तो जैसे कि आप लोगों को पता है मेरा Gopro कैमरा है, तो बस मैंने ले ली है बैटरी एक्स्ट्रा।
टेन कंप्लीट। हाँ कंप्लीट हाँ हीरो नाइन ब्लैक, हाँ हीरो नाइन का ही है ये।
ये रहा ना हीरो नाइन ब्लैक।
दोनों सौ रुपये कम किया सिर्फ।
मैंने बहुत सा सर्च किया और बहुत से कैमरे की दुकानें देखी, लेकिन यहाँ पर मुझे अच्छा लगा और ये लोग ज़्यादा एकदम मतलब जैसे और बोलते हैं ना वैसे नहीं बोल रहे थे, तो बहुत अच्छी लगी मुझे ये शॉप।
तो ऐसी चीज़ों को तो चेक करके ही लेना चाहिए। तो भैया कर रहे हैं यहाँ पर इस बैटरी की अनबॉक्सिंग और समझा रहे हैं हमें कि ये कैसे चार्ज करना है। तो ये देखिए यहाँ पर अभी इतनी बैटरी होती है जो Gopro के अंदर लगती है तो डबल बैटरी ही सही रहती है उसकी। तो अभी चेक करा के दिखा रहे हैं, है तो ये हीरो नाइन ब्लैक का ही, लेकिन फिर भी चेक करके लेना चाहिए। कभी कभार बॉक्स वैसे भी यार रह जाते, कुछ भी हो सकता है तो इतना रिस्क नहीं लेना चाहिए। तो सारा मैं चेक करके ले रही हूँ। तो ये है मेरा हीरो नाइन Gopro और ये छोटू सा होता है, बड़ा बिल्कुल भी नहीं होता है। तो ये देखिए, और इसमें सारा कुछ एसेसरीज़ होते हैं और सारा कुछ तो नहीं, बहुत सारी बाहर से मतलब अलग से लेनी पड़ती है। कैमरे के साथ सिर्फ अडेप्टर, एक बैटरी और जो हेलमेट पे लगाने का होता है ना, वो तो मेरे मतलब का नहीं है। मैं तो बाइक वो सॉरी स्कूटी वगैरह ये सब चलाती नहीं हूँ और मोटो व्लॉगिंग जो होती है ना वो इसी से होती है। तो भैया दिखा रहे हैं, पूरा समझा भी रहे हैं। और एक बार जब आ, मैंने सोचा कि एक बार तो पहले समझ लिया है, लेकिन फिर भी समझ लेते हैं भैया से। तो भैया दिखा रहे हैं कि ऐसे आप ब्लॉगिंग करोगे, थोड़ा सा इससे क्लियरिटी आ गई। और मेरा फ़ोन जैसे बिजी रहता है, कभी कभार किसी से बात होती रहती है तो मैं इससे शूट कर सकती हूँ, इसीलिए मैंने ये लिया है।
हाँ।
इसमें बैटरी लगेगा।
दोनों बैटरी डाल सकती हूँ।
हाँ एक साथ में।
अच्छा।
मोबाइल अडोप्टर जो होता है उससे ही चार्ज हो जाएगा इजी
हाँ मोबाइल अडेप्टर से।
हाँ यूएसबी
और इसका कोई वैसा तो नहीं आता ना इसका अलग से एडेप्टर नहीं आता ना।
इसके लिए अडेप्टर अलग से नहीं नहीं नहीं।
ऐसा कुछ नहीं है ये इसलिए बनाया है ना कि हर किसी का कहीं भी यूज़ हो जाए नॉर्मली
हाँ क्योंकि हम्म।
कितना छोटा सा है।
चलो।
हर चीज़ इसकी छोटी।
ये कौन सा माइक है?
ये रॉड में रॉड का।
रॉड में। रॉड का कितने का है?
रॉड
कितने का पड़ेगा? वैसे तो प्राइस तो पाँच हज़ार का रॉड का।
कम से ये कम से कम पाँच हज़ार का पड़ेगा आपको। तो पहले तो आपको किट खरीदना पड़ेगा अडेप्टर उसका।
हाँ।
उसके बाद में यूज़ होगा, वैसे यूज़ हो हाँ हमारे पास वो है रॉड है जे बी एल का है जे बी एल है सेरामोनिक है सिकोनिक है, और एक और है।
अच्छा माइक कौन कौन सा है आपके पास में? ये हाँ। हाँ? अच्छा। अच्छा।
हम्म, ये तीन है मतलब हमारे पास।
अच्छा। ये
ये वाई माइक है हमारे पास। एच जे कैम है, एक और है एच जे कैम।
अच्छा। हाँ एजिकम
हाँ वो वायरलेस ये डायरेक्ट लगेगा उसमें।
ये अडेप्टर लगेगा?
हम्म, ये जो सी टाइप
ये इसका ये चीज़
और हाँ कैमरे पे हाँ।
है ना, जैसे चार्जिंग के लिए होता है तो उस पर लग जाएगा कैमरे पे, और इधर वो माइक का बाद माइक लगेगा। वायर लग जाएगा।
अच्छा सीधा माइक लग जाएगा।
और ये कैमरे पे कहाँ लगेगी?
हाँ सीधा माइक लग
बाकी और कुछ लेने की ज़रूरत नहीं। बाकी कुछ और लगाने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ नहीं कुछ भी नहीं।
यूएसबी पोर्ट में कहाँ पे?
ये कित
साइड में एक ही यूएसबी पोर्ट है कैमरे के अंदर, वो इसमें ये डायरेक्ट लगेगा, उसके बाद माइक लगेगा।
हाँ। म,
जहाँ से हम चार्जिंग के लिए लगाएँगे।
हाँ वही।
ये कितने का?
अच्छा।
कितने का ये?
Forty two.
फोर्टी टू का।
फोर्टी टू हंड्रेड
और माइक कौन सा लगेगा इस पे? रॉड का कितने?
माइक उसके बाद आप कोई सा भी माइक यूज़ कर सकते हैं।
मैम आप जो यूज़ करना चाहें माइक मैंने आपको जो दिखाया है आप चाहे बोया यूज़ कर सकते हो बोया यूज़ कर सकते हो।
हाँ। हाँ।
रॉड का है सेरामोनिक है।
हाँ।
तो ये माइक वगैरह सब मुझे किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं थी, बस मैं आप लोगों को दिखाने के लिए ऐसी पूछ रही थी। और मैं तो अंदर ही अंदर ब्लॉगिंग करती हूँ घर के, तो मुझे माइक की ज़रूरत नहीं है, कैमरे पर इतनी ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, जो लड़के लोग होते हैं उनके लिए है वो ज़रूरत, और बहुत अच्छे से ब्लॉगिंग करते हैं, उनका काम ही यही है। तो ऑलरेडी मेरे पास एक माइक है जिसको कि मैं यूज़ भी नहीं करती हूँ, तो माइक वगैरह ये सब तो मैंने नहीं लिया, बस जानकारी के लिए ऐसे ही कैप्चर कर लिया था। तो मुझे बैटरी चाहिए थी, वो मैंने ले ली। तो अब मैं आ गई हूँ मार्केट में बाहर, घर की तरफ आ रहे हैं हम लोग। तो यहाँ पर ये स्वेटर लगी थी, बहुत प्यारी लगी मुझे, तो मैंने कैप्चर कर लिया इसको। और ये देखिए, ये दो सौ रुपये की है, सारे दो सौ की सेल लगी हुई थी यहाँ पर। और अभी मैं चली गई हूँ अपनी कटिंग कराने के लिए। तो हर हमेशा से जब भी मैंने कटिंग कराई होगी तो मैं यू शेप या बी शेप ही कराती थी। कॉलेज टाइम पे मेरे यू शेप या बी शेप ही होते थे, कभी भी मेरे इतने ज़्यादा लंबे बाल नहीं रहे और बहुत अच्छे हेयर स्टाइल रहती थी मेरी, अच्छा केयर करती थी मैं। लेकिन अब तो बिल्कुल उसका दस परसेंट भी नहीं होता है। और ये देखिए, तो यहाँ पर भैया दिखा रहे हैं कि कितनी <laughs> लेंथ रखनी है बालों की। और ये मार्केट ठीक मेरे घर के सामने ही है, ज़्यादा दूर पे नहीं है। तो बस शाम के टाइम गए थे हम। और और इतने ज़्यादा उलझ रहे थे ना ये बाल कि मैं क्या बताऊं। तो ये देखिए यहाँ पर कटिंग होने लग गई है और मुझे अभी देख के ऐसा हो रहा है ना कि, और रखने से भी कोई फ़ायदा नहीं था, बहुत ज़्यादा उलझ रहे थे। और अभी ठीक है, केयर भी हो जाती है छोटे बालों की। ये देखिए बाबू यहाँ पर शूट कर रही है, बस ये सही है। और यू शेप मैं दे रही हूँ अपने बालों को। और इतने ज़्यादा अजीब से हो रखे हैं ना, ये देखिए ऊपर से अजीब से। आ, और मैं भैया को बोल भी रही थी, भैया ज़्यादा मत आ, काट देना आप। और अभी तो ठीक लग रहे हैं, लेकिन इतने ज़्यादा उलझ रहे थे, इतने ज़्यादा निकल रहे थे, मैं क्या बताऊं। बहुत दिन बाद कटिंग कराई मैंने। तो जी फाइनल टच ये दे दिया है मेरे <laughs> बालों को, और फाइनली मैंने अपने बाल <laughs> कटा लिए हैं। तो ये थी बस मेरी आज की वीडियो, और थोड़ी सी भी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना वीडियो को। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में।